रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। Hello and welcome back to my channel One Step for Education. In this video we will discuss worksheet number 14. आज हम करेंगे कार्यपत्रक 14। ये कक्षा 6 के लिए है। विषय है आपका हिंदी। नादान दोस्त, पाठ का नाम है नादान दोस्त और इसका कौन सा भाग है? भाग सातवां। लास्ट वर्कशीट में भी हमने बहुत दिन से आपका ये चैप्टर चल रहा है नादान दोस्त, तो आज आप कौन सा भाग करोगे? भाग सात। तिथि है 12 नवंबर 2020। ये आपकी Thursday की वर्कशीट है। इधर आपको अपना नाम लिखना है स्टूडेंट, इधर अपनी क्लास टीचर का नाम। आइए देखते हैं आपकी वर्कशीट। पिछले कार्यपत्रक में हमने पढ़ा कि दोपहर में माँ ने दोनों को डांट डपट कर फिर कमरे में बंद कर दिया और बच्चों को नींद आ गई थी। चार बजे यकायक श्यामा की नींद खुली। उसने देखा कि अंडे नीचे टूटे पड़े हैं। अभी दोनों बच्चे बात कर ही रहे थे कि उनकी माँ भी वहाँ पहुँच जाती है। अब आगे अब आगे देखते हैं। यहाँ आज की वर्कशीट में आगे पढ़ेंगे। माँ ने सोटी हाथ में लिए हुए पूछा, तुम दोनों वहाँ धूप में क्या क्या कर रहे हो? सोटी, वो दोनों बच्चे बाहर आकर बात कर रहे थे। उन्होंने क्या देखा बाहर आकर कि तीनों अंडे कार्निश से नीचे पड़े हैं ज़मीन पर और वो टूट चुके हैं। तो इतने में ही उनकी माँ आ गई सोटी लेकर। सोटी होती है जिससे बच्चों की पिटाई करते हैं लकड़ी की। इतने में ही उनकी माँ ने आके पूछा कि तुम दोनों धूप में क्या कर रहे हो? श्यामा ने कहा, अम्मा जी चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। अम्मा ने आकर टूटे हुए अंडों को देखा और गुस्से से बोली, तुम लोगों ने अंडे को छुआ होगा। थोड़ा जूम कर लेते हैं। तुम लोगों ने अंडों को छुआ होगा। अब तो श्यामा को भैया पर जरा भी तरस ना आया। पहले तो श्यामा को अपने भाई केशव पर तरस आ गया था, इसलिए उसने अम्मा जी से उसकी शिकायत नहीं की, पर अब तो उसे उस पर थोड़ा सा भी तरस ना आया। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े। इस बार क्या हुआ, उसने अपनी अम्मा जी से केशव की शिकायत कर दी। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े। ये बात उसने किसने कही? अपनी अम्मा जी से कही श्यामा ने। इसकी उसे सजा मिलनी चाहिए। बोली, इन्होंने अंडों को छेड़ा था। अम्मा जी के अम्मा जी माँ ने केशव से पूछा, क्यों रे? केशव भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा। अब तो श्यामा ने उसकी शिकायत कर दी कि इसी ने अंडों को छुआ होगा। तो अब माँ उससे पूछ रही है, क्यों रे? केशव, और ये सुनकर कि अब उसकी शिकायत हो गई है, केशव कैसा हो गया? भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा, मतलब डर के खड़ा रहा। भीगी बिल्ली जैसे बनना, जो डर जाते हैं इंसान उन्हें कहते हैं भीगी बिल्ली। माँ तू वहाँ, माँ कहती है केशव को, तू वहाँ पहुँचा कैसे? फिर श्यामा बोलती है, चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े अम्मा जी। उसके बाद केशव कहता है, तू स्टूल थामे खड़ी थी। ये लाइन केशव ने श्यामा को बोली कि तू स्टूल थामे खड़ी थी। श्यामा, तुम्ही ने तो कहा था। अम्मा बोलती है, तू इतना बड़ा हुआ, तुझे अभी इतनी भी मालूम नहीं कि छूने से चिड़ियों के अंडे गंदे हो जाते हैं। अब ये लाइन माँ केशव को बोल रही है कि तू इतना बड़ा हो गया, तुझे इतना भी नहीं पता कि चिड़िया के अंडे अगर कोई छू देता है तो वो अंडे कैसे हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं, चिड़िया फिर उन्हें नहीं सेती। ये बात माँ ने केशव को कही। श्यामा ने डरते डरते पूछा, तो क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए हैं अम्मा जी? माँ और क्या, माँ कहती है और क्या करती, केशव के सर पर पाप पड़ेगा। केशव की वजह से वो चिड़िया के अंडे फूट गए, तो अब केशव के सर पर पाप पड़ेगा, ये बात माँ ने बोली। सर, केशव के सर पर पाप पड़ेगा। हाय हाय, तीन जाने ले ली दुष्ट ने। केशव रोनी सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ अंडों को गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। माँ को हँसी आ गई। ये सुनकर माँ को हँसी आ गई कि केशव ने अंडों को गद्दी पर रख दिया था। मगर केशव को कई दिन दिनों तक अपनी गलती का अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत करने के जोग में उसने कर डाला। मतलब वो वो तो अंडों की हिफाजत करना चाहता था, पर उसके बदले क्या हो गया, अंडों अंडे तो मर ही गए। जो अंडों से बच्चे निकलने वाले थे वो पहले ही मर गए, तो इसलिए उसे अफसोस होता रहा। इसे याद कर वह कभी-कभी रो पड़ता था। दोनों चिड़िया वहाँ फिर कभी ना दिखाई दी। उसके बाद वो दोनों चिड़िया वहाँ कभी ना आई। ये देखिए, अब बच्चों की गलती से उन्होंने अच्छा सोचा था, पर वो अच्छा नहीं हो पाया और अंडे फूट गए। अब देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। केशव और श्यामा ने चिड़िया के अंडों की रक्षा की या नादानी, सोचकर लिखिए। आपको बताना है जो केशव और श्यामा की वजह से अंडे फूट गए, वो उन्होंने तो रक्षा करने की सोची थी, पर वो क्या हो गया लास्ट में, अंडे फूट गए। तो ये इनकी, उन्होंने अंडों की रक्षा की या नादानी। तो आइए देखते हैं इसका उत्तर।
उत्तर एक, केशव और श्यामा ने अपनी ओर से तो उन अंडों की रक्षा करनी चाहिए, पर यह उनकी नादानी सिद्ध हुई। उन्होंने तो रक्षा ही की थी उनके लिए, पर वो लास्ट में क्या हुआ, नादानी बन गई। चिड़िया अपने अंडों की रक्षा स्वयं कर कर सकती थी। चिड़िया अपने अंडों की रक्षा स्वयं करती है और कोई अगर उन्हें टच कर देता है तो वो अंडे खराब हो जाते हैं। बच्चे ने अंडों की रक्षा करने के प्रयास में उन्हें छूकर गंदा कर दिया। उन्हें नहीं मालूम था कि यदि वे अंडों को छू लेंगे तो चिड़िया उन्हें छोड़ ही देगी। वास्तव में वे तो उन अंडों की रक्षा करने चाहते थे, लेकिन नादानी में रक्षा में हत्या हो गई। तो ये है आपका उत्तर नंबर एक। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो। प्रेमचंद जी ने इस कहानी का नाम नादान दोस्त रखा। आप इस कहानी को क्या नाम देना चाहोगे, लिखिए। अब आपको बताना है कि प्रेमचंद जी ने तो इस पाठ को क्या नाम दिया, नादान दोस्त, कि वो जो दोनों थे केशव और श्यामा, वो तो चिड़िया के दोस्त बनना चाहते थे, पर वो कैसे कैसे सिद्ध हुए, लास्ट में नादानी सिद्ध हुई उनकी दोस्ती। उनकी दोस्ती की वजह से चिड़िया के अंडे ही खराब हो गए। उत्तर दो लिखोगे आप, हम इसका दूसरा अन्य शीर्षक बच्चों की नादानी देना चाहेंगे। बच्चों की नादानी से अंडे फूट गए थे, तो आप बच्चों की नादानी भी रख सकते हैं पाठ का नाम। प्रश्न नंबर तीन, दोनों चिड़िया वहां फिर क्यों नहीं दिखाई दी? आइए देखते हैं इसका उत्तर। चिड़ियों के सारे अंडे फूट गए, इसलिए दोनों वहां से चली गई और फिर कभी भी वापस नहीं आए। दोनों वहां क्यों नहीं दिखाई दी? क्योंकि वहां उनके सारे अंडे फूट गए थे, इसलिए वो वहां कभी नहीं आई। अब देखते हैं प्रश्न चार, दोनों चिड़िया वहां से कहाँ गई होगी? अपने दोस्त या भाई बहन से बातचीत कर कर लिखिए। दोनों चिड़िया अगर वहां कभी नहीं दिखाई गई दिखाई दी तो वो कहाँ गई होगी, आपको ये बताना है। उत्तर पाँच देखते हैं। उत्तर पाँच, दोनों चिड़िया वहां से किसी दूसरी सुरक्षित जगह पर गई होंगी, वहां घोंसला बनाया होगा और फिर समय आने पर अंडे दिए होंगे। वहां तो उनके अंडे खराब हो गए थे, इसलिए वो कहीं नई जगह पर चली गई होंगी, सुरक्षित जगह पर, और वहां जाके उन्होंने दोबारा से अंडे दिए होंगे और अपना घोंसला बनाया होगा। अब देखते हैं आपका प्रश्न पाँच, क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि आप अच्छा काम कर रहे थे परंतु वह गलत हो गया? याद करके लिखिए। अब इधर आपको अपना कोई अनुभव बताना है कि कभी आप अच्छा काम करना चाह रहे हो और वो गलत हो गया हो, तो आप उसे लिख सकते हैं। मैंने लिखा है, हाँ ऐसा एक बार हुआ था, हमने अपनी छत के किनारे पर पानी रखा चिड़िया के लिए, पर वहाँ एक बिल्ली आई और उसने चिड़िया को झपट लिया खाने के लिए। तो ये हमने तो अच्छा सोचा था कि चिड़िया वहाँ पानी पी लेगी, लेकिन वो क्या हो गया, बाद में नादानी साबित हुई क्योंकि चिड़िया को बिल्ली ने खा लिया। तो स्टूडेंट, ये थी आपकी वर्कशीट Class-6 की।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नीचे आपको सब्सक्राइब बटन, सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप उसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सक कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके बता सकते हैं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you.